अरे चोर को लोग चोर बोलता है तो उसे स्वीकार करना चाहिए। उनको ED ने अरेस्ट किया है तो वो कोर्ट में जा कर के कहें कि वो बहुत निर्दोष व्यक्ति है। उसकी गिरफ्तारी के बाद से केजरीवाल जी को दिल्ली के गद्दी पर बैठे रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं। एक सिंगर की हत्या होती है, वहाँ का भी स्वास्थ्य मंत्री गमन के आरोप में जेल जाता है। नहीं, वो शंकराचार्य के बाद धर्म के प्रचार करने के लिए वहीं आए ही हैं और उनके गुरु केजरीवाल जी हैं, खुद ही ब्यूरोक्रेसी से आते हैं। हम लोगों से बेटर समझते होंगे कि गिरफ्तारी किस स्टेज में होता है और क्यों होता है। तो कहीं ना कहीं वो डीटीसी बस वाला मामला हो, ये वाला मामला हो, वो वाला मामला हो, उनका विद्यालय वाला मामला हो, मोहल्ला क्लिनिक वाला मामला हो, सब में कहीं ना कहीं झोल झाल है। इनके मंत्रियों के माध्यम से तार इनके पास नहीं पहुंचे और इनको भी जेल जाना नहीं पड़ जाए, मुझे ऐसा लगता है। जिन जिन भाजपा के नेताओं पर इन्होंने मुकदमा किया उनके शरण में जाकर के इनको माफी मांगनी पड़ी। मैं गाड़ी नहीं लूंगा, मैं बंगला नहीं लूंगा, मैं बेटे का कसम खाता हूं, मैं ये नहीं लूंगा, मैं वो नहीं लूंगा। आज दस करोड़ का स्विमिंग पूल बना करके स्नान करते हो, शर्म आती है तुमको ये बात बोलने में? एसी का बिल सबसे ज़्यादा आता है, अभी जांच में पाया गया था। है कि सत्येंद्र जैन ही नहीं, आज नहीं तो कल लालू प्रसाद यादव के तरह केजरीवाल को भी जेल जाना पड़ेगा।
अब हम जुड़ेंगे दिल्ली प्रदेश महामंत्री DINESH PRATAP SINGH जी के साथ और उनसे सत्येंद्र जैन की गिरफ्तारी के लिए बातचीत करेंगे। आ, सर, जो सत्येंद्र जैन की अभी गिरफ्तारी की गई है, आम आदमी पार्टी इस गिरफ्तारी को गलत बता रही है।
आम आदमी पार्टी चोरों का, बेईमानों का, दुष्टों का, व्यभिचारियों का, दंगाइयों का समर्थन करने वाली पार्टी बन गई है। अरे चोर को लोग चोर बोलता है तो उसे स्वीकार करना चाहिए। और भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने उनके सत्येंद्र जैन को चोर तो बोला नहीं है, उनको ED ने अरेस्ट किया है तो वो कोर्ट में जा कर के कहें कि वो बहुत निर्दोष व्यक्ति है और ED ने उसके साथ अन्याय किया है। वो जांच आज से तो चल नहीं रही थी, वो लंबे प्रक्रिया के तहत आज सत्येंद्र जैन की गिरफ्तारी हुई है। और मुझे लगता है कि उसकी गिरफ्तारी के बाद से केजरीवाल जी को दिल्ली के गद्दी पर बैठे रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं, क्योंकि जब वो सरकार में आए तो वो भ्रष्टाचार मुक्त दिल्ली कह कर के आए कि सारे भ्रष्टाचारी हैं, मैं ही एक इकलौता ईमानदार आदमी हूँ, मेरे बाद इस देश में कोई ईमानदार नहीं है। तो जब आपकी ईमानदारी की पोल खुल रही है तो आप किस आधार पर दिल्ली की गद्दी पर बैठे हैं? जमुना गंदी हो गई है, उसमें जा कर के डूब मरिए। जमुना को तो आपने नाला बना ही दिया है, तो उसी में प्रवेश कर जाइए। दूसरा कि ये अगर गलत है तो उनकी फुल फुल फ्लेज सरकार वहाँ पर है। एक सिंगर की हत्या होती है, वहाँ का भी स्वास्थ्य मंत्री गमन के आरोप में जेल जाता है, वो भी बीजेपी के लोगों ने किया क्या?
सिंगर सिंग सिंगर की हत्या पर यह भी है कि एक दिन पहले भगवंत मान जी ने सिक्योरिटी हटा ली थी सिद्धू मूसेवाला पर, तो ये मामला भी काफ़ी गरमाया हुआ है।
ना ना, सिद्धू मूसे वाले पर हटा लिया, भगवंत मान का स्वास्थ्य मंत्री गिरफ्तार होता है, उसमें भी भाजपा के लोगों ने कराया क्या? आपको सर्दी जुकाम आ जाए और दिल्ली में कल बारिश हो गई, आंधी तूफान आ गया, बहुत सारे पेड़ गिर गए, तो उसको भाजपा के लोगों ने कराया क्या? इनकी आदत बन गई है। भाजपा के लोगों से पूछ करके खड़े हुए थे जेएनयू में, जो नारा लगा रहे थे कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, भाजपा के लोगों से पूछ करके गए थे क्या? ये ताहिर हुसैन जो आपके साथ में रहता था, जो जाफराबाद दंगा का मुख्य आरोपी था, जेल गया, उससे पूछ करके आम आदमी पार्टी में रखा था क्या? दिल्ली में एक भी नया विद्यालय नहीं खोला, वो भाजपा से पूछा था क्या कि खोलने से मना कर रहे थे? किससे पूछ करके मोहल्ला क्लिनिक खोला था जिससे दिल्ली की जनता का पैसा बर्बाद हो गया? तो इनकी आदत है कि जहां कुछ डैमेजिंग होता है तो भाजपा के लोग चाह रहे हैं। कहते चुनाव प्रभावित कर रहे थे सत्येंद्र जैन। अरे भाई, तुम पांच स्टेट में चुनाव हुआ, चार स्टेट में भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ चुनाव जीती।
अभी की गिरफ्तारी वो हिमाचल चुनाव से जोड़ रहे हैं,
इसीलिए मैं बता रहा हूं आपको कि वह कि हिमाचल में चुनाव है, ये क्या है आपके, क्या उत्तराखंड में भी चुनाव था, पूरा उत्तराखंड में आपने होर्डिंग लगा दिया। आपकी देश, आपको देश की जनता जान गई है कि आप झूठ बोलने वाले व्यक्ति हैं और आपके साथ जो रहने वाले लोग हैं वो फ्रॉड टाइप के लोग हैं, झूठे वादे करने वाले लोग हैं। तो एक बार काठ की हाड़ी एक बार चढ़ती है, बार बार नहीं चढ़ती है। और दिल्ली की भी जनता समझने लगी है, कहीं दिल्ली में पानी के लिए जिधर जाइए उधर पानी के लिए हाहाकार है। और आप जा कर के कभी गुजरात घूमते हो, कभी हिमाचल घूमते हो, जैसे देश के आप प्रधानमंत्री बने हुए हो, ऐसा नहीं चलता है। आप दिल्ली के लिए जब आपने कमिटमेंट किया है तो दिल्ली के लोगों के साथ जो आपका कमिटमेंट है उस कमिटमेंट को पूरा करो, तब दूसरे राज्य को देखो, कौन मना कर रहा है आपको दूसरे राज्य में जाने से, लेकिन दिल्ली की समस्या का समाधान करो।
वो वो गिरफ्तारी पे, सत्येंद्र जैन की गिरफ्तारी पे ये कह रहे हैं कि पहले भी उनकी गिरफ्तारी हुई है लेकिन कोई सबूत नहीं मिले, जैसे पहले वो छूट गए थे अभी भी वो छूट जाएंगे क्योंकि वो गलत नहीं है सत्येंद्र जैन।
नहीं, वो शंकराचार्य के बाद धर्म के प्रचार करने के लिए वहीं आए ही हैं और उनके गुरु केजरीवाल जी हैं, तो वो सब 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 सच सच बताएंगे कि ED ने पिछले बार जो है छानबीन किया, अब इस बार पुख्ता रिपोर्ट होगा ED के पास, तब जा कर के उनको ED गिरफ्तार की है। और खुद ही ब्यूरोक्रेसी से आते हैं, हम लोगों से बेटर समझते होंगे कि गिरफ्तारी किस स्टेज में होता है और क्यों होता है। तो इसका जवाब जो है केजरीवाल को खुद आकर के देना चाहिए और जाएं कोर्ट में। और मुझे लगता है कि जो ये स्थिति है तो कहीं ना कहीं वो डीटीसी बस वाला मामला हो, ये वाला मामला हो, वो वाला मामला हो, उनका विद्यालय वाला मामला हो, मोहल्ला क्लिनिक वाला मामला हो, सब में कहीं ना कहीं झोल झाल है। वो मुझे लगता है कि लालू प्रसाद के जैसे वो भी ईमानदारी की के मसीहा थे, ईमानदारों के, तो एक हज़ार करोड़ के घोटाला में जेल गए थे, तो कहीं ना कहीं अब इनके मंत्रियों के माध्यम से तार इनके पास नहीं पहुंचे और इनको भी जेल जाना नहीं पड़ जाए, मुझे ऐसा लगता है। और मेरी शुभकामना है कि पहले अपने बारे में भी सोचें और अपने मंत्रियों का पक्ष गलत में पक्ष नहीं लेना चाहिए किसी का भी।
आ, वो कह रहे हैं कि चुनाव के डर से मोदी का जो छप्पन इंच का सीना है वो आ, सिकुड़ रहा है, इस तरह के वो आरोप लगा रहे हैं सत्येंद्र जैन की गिरफ्तारी को लेकर।
हम्म। हम निश्चित रूप से अभी पांच राज्यों में चुनाव हुआ है तो हम लोग मोदी का सीना सिकुड़ गया तो चार राज्य हम जीत गए, और उसमें उत्तर प्रदेश जैसा राज्य था जहाँ से अस्सी सांसद चुन करके आते हो तो हम चुनाव जीत गए, और सात आप जीत करके दिल्ली को जीते हुए हैं, वो भी सातों सांसद हमारे हैं दिल्ली में। आप यहाँ के मुख्यमंत्री हैं तो आपका जो है छप्पन इंच का सीना हो गया, और मोदी जी पूरे देश भर के प्रधानमंत्री हैं जिसके तीन सौ से ऊपर सांसद हैं, तो उनका सीना सिकुड़ रहा है। अरे भारतीय जनता पार्टी का मोदी जी की वो बात बंद करें, मोदी जी से बात करना। जिस दिन हिम्मत हो और मन करे तो मेरे साथ आ करके डिबेट कर ले। मोदी जी तो बहुत बड़ी पाठ बात है, हमारे दिल्ली प्रदेश का कोई भी पदाधिकारी केजरीवाल से कम जानकारी नहीं रखता होगा।
और वहीं वो दूसरी तरफ कहते हैं कि बीजेपी पार्टी चुनाव से पहले ही ऐसे हथकंडे अपनाती है।
बीजेपी वाले ऐसे हथकंडे अपनाते हैं कि वो चार सौ अड़तालीस पेज का पेपर दिखा करके सभी मीडिया में कहते थे कि मैं ही इस देश का सबसे बड़ा ईमानदार व्यक्ति हूं, और शीला दीक्षित ने कॉमनवेल्थ गेम में घोटाला किया है, इनको हम जेल में भेज देंगे। बेचारी शीला दीक्षित अपने आयु के हिसाब से उनका निधन हो गया, लेकिन उनका मुकदमा तो कर नहीं पाए। फिर जिन जिन भाजपा के नेताओं पर इन्होंने मुकदमा किया उनके शरण में जाकर के इनको माफ़ी मांगनी पड़ी। स्वर्गीय अरुण जेटली जी पर इन्होंने मुकदमा किया था, दिल्ली क्रिकेट बोर्ड को लेकर के उन पर मुकदमा किया, हमारे गडकरी जी पर मुकदमा किया, और पीछे के रास्ते से जा करके माफ़ी उफी मांग करके कि मानहानि का दावा किया, और जब हाथ गोड़ जोड़ा तो बख्शा गया। वो आदमी बात करेगा कि भाजपा के लोग चुनाव में घबरा जाते हैं। अरे भैया, तुमको कब उतना वोट मिलेगा कि नहीं मिलेगा? भाजपा के पंद्रह हजार करोड़ से पंद्रह करोड़ से ज़्यादा मेंबर हैं भारतीय जनता पार्टी के पास। भारतीय जनता पार्टी आइडियोलॉजिकल पार्टी है, हम एक आदर्श, एक विचारधारा के लिए काम करते हैं। तुम्हारा विचार क्या है? इस देश के विरोध में जितने वाले लोग हैं, बोलने वाले लोग हैं, इस दिल्ली के विरोध में जितने बोलने वाले लोग हैं, उनके साथ खड़े होते हो और बात करते हो भारतीय जनता पार्टी की।
आज नहीं तो कल सारे राज का पर्दाफाश हो जाएगा। मैं गाड़ी नहीं लूँगा, मैं बंगला नहीं लूँगा, मैं बेटे का कसम खाता हूँ, मैं ये नहीं लूँगा, मैं वो नहीं लूँगा। आज दस करोड़ का स्विमिंग पूल बना करके स्नान करते हो, शर्म आती है तुमको ये बात बोलने में? शर्म आनी चाहिए ऐसे आदमी को। मैं एसी नहीं लूँगा, बंगला नहीं लूँगा, एसी का बिल सबसे ज़्यादा आता है, अभी जांच में पाया गया था। तो आप आम आदमी से हट करके, आप आम आदमी अब रहे कहाँ? आप तो अब खास आदमी बन गए हैं। आपको सारी कुछ चाहिए, आपको सारी व्यवस्थाएं चाहिए। तो ऐसे आदमी पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। वो कब क्या कह दें, नहीं कह दें, लेकिन दिन उनका भी नज़दीक आ रहा है। अगर यही रवैया रही, यही स्थिति रही, तो मुझे लगता है कि सत्येंद्र जैन ही नहीं, आज नहीं तो कल लालू प्रसाद यादव के तरह केजरीवाल को भी जेल जाना पड़ेगा।
चलिए, मोदी सरकार के आठ साल पूरे होने पर आप क्या कहेंगे?
मोदी सरकार के आठ साल पूरे होने पर मैं क्या कहूँगा, पूरा देश कह रहा है, पूरे देश में जश्न मन रहा है। आज दस करोड़ से ज़्यादा किसानों के लिए इक्कीस हजार करोड़ की स्वनिधि राशि हिमाचल में बैठ करके माननीय प्रधानमंत्री जी ने सबके अकाउंट में सीधे भेज दिया। उससे देश के किसानों के बीज, देश के किसानों के लिए यूरिया, खरी खाद उनको खरीदने में सहूलियत मिली। किसान जय जयकार कर रहे हैं मोदी जी के लिए। और आज पूरे दिल्ली में तीन सौ पैंसठ गाँवों में हमारे किसान मोर्चा के माध्यम से कार्यक्रम चल रहा है। वो कार्यक्रम चला मोदी जी को देखने का, छः जिले में चला। हमारे दिल्ली प्रदेश कार्यालय में युवा किसानों ने एक अच्छा कार्यक्रम किया, उसमें मेरा भी रहना हुआ था। तो इसलिए पूरे देश के किसान मोदी जी का जय जयकार कर रहे हैं। और जो अपने आप को किसानों के मसीहा समझते थे, जो अपने को किसानों का बड़े-बड़े नेता समझते थे, जब यूपी का चुनाव हुआ तो सारे धाराशाही के धाराशाही हो गए। क्योंकि जो काम करता है, जिसकी नियति काम करने की हो, जिसका सोच विकास करने का हो, और जिसको ईमानदारी और भ्रष्टाचार मुक्त भारत में बनाने की जिसकी ललक हो, तो उसको इस देश का कौन नहीं पसंद करेगा। आज देश के नौजवानों के, किसानों के, वंचितों के, गरीबों के, पीड़ितों के, शोषितों के एकमात्र यदि कोई सरकार है तो आज की भारतीय जनता पार्टी सरकार है। और एकमात्र कोई उनका नेता है तो आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी उनके नेता हैं। इसमें एक परसेंट भी कहीं संशय नहीं है। वो पूरा देश आज जश्न मना रहा है कि आज मोदी जी के आठ साल पूरे हो गए हैं और पार्टी ने भी इसको एक अभियान के रूप में लेकर के चलाया है। पंद्रह दिन तक अलग-अलग क्षेत्र में उन्होंने जो काम किया है उसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता घर-घर तक जाएंगे और लोगों से मिलेंगे। और सभी लोग आज देश के और दिल्ली के, वो नौजवान हो, किसान हो, युवा हो, सारे लोग नरेंद्र मोदी जी की जय जयकार कर रहे हैं। क्योंकि आज पूरा देश यदि कोरोना मुक्त हो गया है, एक तरीके से कोरोना मुक्त है, तो जो विश्व के बड़े बड़े देश थे उनकी आर्थिक स्थिति, उनका नींव हिल गया, लेकिन मोदी जी के दूरदर्शिता के वजह से जो भारत हाथ पसार करके दूसरे देश से कुछ मांगता था कि मुझे दे दो, मेरे यहाँ ये समस्या हो गई, आज मोदी जी के नेतृत्व में उस भारत ने स्वयं वैक्सीनेशन का काम शुरू किया, खुद वैक्सीन बनाया देश के वैज्ञानिकों ने, देश के नौजवानों ने। और उसको जो लोग पार्लियामेंट में बैठ करके कहते थे कि इतने देश की बड़ी आबादी है, इसमें वैक्सीन कैसे लगेगा, लेकिन मोदी जी की दूरदर्शिता के वजह से और सरकारी तंत्र के वजह से आज देश में 190 करोड़ लोगों से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लग गया है। तो पूरे देश के लोग जब स्वस्थ हो गए हैं, वो भी मोदी जी के लिए शुभकामना करते हैं, उनको बधाई देते हैं और सारे लोग मानते हैं कि आज मोदी जी के वजह से अपना देश मजबूत हुआ है, भारत का मस्तक ऊंचा उठा है। और भारत जो लेने वालों की श्रेणी में रहता था, आज पूरा पूरा देश गर्वान्वित है कि भारत ने 150 देशों को कोरोना के टाइम में मदद किया है, दिया है। इसलिए देश का बच्चा बच्चा, देश का नौजवान, देश का किसान, देश का जवान, सारे लोग गर्वान्वित महसूस करते हैं कि आज मोदी जी के वजह से देश ने सबको दिया है। देश ने भिखमंगों के तरीके से खड़े होकर के मस्तक नीचा कर करके हाथ फैला करके मांगने का काम नहीं किया है। इसलिए सभी लोग आज देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी को बधाई दे रहे हैं और शुभकामना दे रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।